नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूं और एक आपसे अपने दिल की बात कहना चाहती हूं कि लोग कहते हैं कि कौन सी पार्टी अनुशासित है, तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि बीजेपी जो है वो अनुशासित पार्टी है। उसने ये आज साबित किया। कैसे साबित किया ये भी मैं आपको बताती हूँ। अपने हिसाब से भले कुछ लोग कुछ पार्टीज़ को परिभाषित कर लें, जैसे मैंने किया है, आप भी कर सकते हैं, लेकिन बीजेपी ने nupur sharma को पार्टी से निष्कासित करके कानपुर दंगों में अपना चेहरा जो है वो साफ किया है। लेकिन ये बात अपनी जगह रहेगी, बात अनुशासन की है, इसलिए बीजेपी ने nupur sharma को पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से निलंबित किया है। पैगंबर मोहम्मद पर विवादित टिप्पणी और उसके बाद जो कुछ भी हुआ उसके बाद ये एक्शन उनके खिलाफ लिया गया है। उनके विचारों को विभिन्न मामलों पर पार्टी की स्थिति के विपरीत बताते हुए पार्टी ने कार्रवाई की बात की है। वहीं नवीन कुमार जिंदल को पार्टी से निकाला गया है। नवीन कुमार जिंदल दिल्ली बीजेपी के मीडिया हेड है। nupur sharma को छह साल के लिए प्राथमिक सदस्यता से निलंबित किया गया है। कार्रवाई के बाद nupur sharma ने एक ट्वीट किया है और उन्होंने कहा है कि वो सभी से ये रिक्वेस्ट करती हैं, खासतौर पे मीडिया हाउसेस से, कि उसके घर के पते को सार्वजनिक ना किया जाए, उनके परिवार को खतरा है। बीजेपी की तरफ से एक बयान जारी किया गया है जिसमें nupur sharma के बयान को पार्टी के संविधान के खिलाफ बताया गया है। पार्टी की अनुशासन समिति इस मामले में जांच पूरी होने तक nupur sharma की प्राथमिक सदस्यता निलंबित रखेगी। और जो पत्र है उसमें ये कहा गया है कि ये पत्र सचिव ओम पाठक की तरफ से जारी किया गया है। एक और पत्र में दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष आदेश गुप्ता की तरफ से उसे जारी किया गया है, जिसमें नवीन कुमार जिंदल को Social Media पे भड़काऊ बयान देने के लिए पार्टी से निष्कासित किया है। नवीन कुमार यूँ तो पेशे से पत्रकार हैं और दिल्ली बीजेपी मीडिया सेल के हेड हैं और इससे पहले भारतीय जनता पार्टी ने nupur sharma के पैगंबर मोहम्मद पर दिए गए कथित बयान से मचे बवाल को शांत करने के प्रयासों के तहत रविवार यानी कि आज ये कहा कि सभी धर्मों का पार्टी सम्मान करती है और किसी भी धर्म के पूजनीय लोगों का अपमान स्वीकार नहीं करती। nupur sharma के बयान से उपजे विवाद के बीच बीजेपी महासचिव अरुण सिंह ने एक बयान भी जारी करा है और कहा है कि पार्टी उनकी पार्टी को ऐसा कोई भी विचार आ, किसी भी कीमत पे स्वीकार्य नहीं है जो किसी भी धर्म या संप्रदाय की भावनाओं को ठेस पहुंचाए। मैंने शुरू में आपसे कहा था कि अनुशासित पार्टी कौन सी है, ये कोई भी इंसान अपने हिसाब से परिभाषित कर सकता है और मैं ये समझती हूँ कि भाजपा अनुशासित पार्टी है। उन्होंने कहा बीजेपी ना ऐसे किसी विचार को मानती है। अब आप देखिए, बीजेपी खुद ही इस चीज़ को कह रही है कि बीजेपी ऐसे कोई विचार को नहीं मानती है और ना ही उसे प्रोत्साहन देती है। और बीजेपी की ओर से आधिकारिक तौर पे जारी किए गए इस बयान में किसी घटना या बयान का उल्लेख नहीं है। उल्लेखनीय यह है कि शर्मा के बयान को लेकर के मुस्लिम समाज में रोष है और सिंह ने कहा कि भारत की हजारों वर्षों की यात्रा में हर धर्म पुष्पित और पल्लवित हुआ है। अब बीजेपी सर्वपंथ समभाव को मानती है। बीजेपी किसी भी धर्म के पूजनीयों का अपमान स्वीकार नहीं करती है। उन्होंने कहा कि देश के संविधान में भी भारत के प्रत्येक नागरिक से सभी धर्मों का सम्मान करने की अपेक्षा है। आज़ादी के पिचहत्तरवें वर्ष में इस इस अमृत काल में एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को निरंतर मजबूत करते हुए देश की एकता, अखंडता और देश के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता देता है। तो दोस्तों, ये जो आज की कार्रवाई है, ये कार्रवाई अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। अब देखना ये है कि जो लोग जो लोग पुलिस के शिकंजे पे आए हैं, जो लोग इस पूरे खेल के मास्टरमाइंड हैं, ठीक है, बीजेपी ने आ, एक विवादित बयान देने वाले अपने मेंबर को निष्कासित कर दिया है, ठीक है, अपनी जगह पे, लेकिन अब देखना यह है कि जो लोग मास्टरमाइंड हैं उनके लिए, जो बहुत बड़े बड़े उलेमा हैं, वो उनके लिए क्या कहते हैं, क्योंकि ये देश सभी का है और यहाँ पे बहुत सारे धर्म बसते हैं और हम हमेशा साथ रहते हैं और सभी धर्मों का सम्मान करते हैं। सभी धर्म सम्मान हैं, सभी के धर्मों का सम्मान सभी को करना चाहिए। और यही आज जो बीजेपी की कार्रवाई है उसका लब-लुबाब है। आप क्या कहते हैं? आपके कमेंट का मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में इंतज़ार रहेगा। फिलहाल इतना ही। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए।
जय हिंद, जय भारत।